Hi friends, I am Rahul from Webrpoint. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी wordpress वेबसाइट में एक नया यूजर कैसे क्रिएट करते हो और यूजर को एक रोल कैसे असाइन करते हो। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
तो सबसे पहले आपको आना है लॉगिन के डैशबोर्ड के ऊपर। यहाँ पे क्या करते हो, सबसे पहले आप admin से लॉगिन करो, क्योंकि admin के पास ही पावर होती है, admin के पास ही कंट्रोल होता है कि वो एक न्यू यूज़र को क्रिएट कर सकता है। तो मैंने पहले से एक admin यहाँ पे बना रखा है, तो अब मैं admin से लॉगिन करूँगा यहाँ पे। तो अब मैं अपने admin से लॉगिन कर लेता हूँ और जैसे ही आप admin से लॉगिन कर लेते हो अपनी wordpress वेबसाइट में, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखेंगे। It means ये मेन्यू में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। प्लगइन का ऑप्शन है, टूल का है, सेटिंग का है, इसके साथ ही यूज़र रोल आपको यहाँ पे मिलता है। तो आपको सबसे पहले ऐड न्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड न्यू पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे मिलता है एक पूरा का पूरा विंडो जिसमें आप नए यूज़र को क्रिएट करते हो। तो अब जैसे मैं एक यूज़र क्रिएट कर रहा हूँ, इसका नाम मैंने यहाँ पे रखा यूज़र, एक नई ईमेल आईडी मैं यहाँ पे डालता हूँ। सपोज़ मैंने एक ईमेल आईडी डाल दिया, इसका नाम भी मैंने रखा यूज़र। बाकी चीज़ें मैं अभी ब्लैंक रहने देता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग उसे फिल कर लेना। अब जैसे आप पासवर्ड पे आते हो तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड मांग रहा है, लेकिन अभी मैं एज ए डेमो यहाँ पे एक यूज़र जो मैंने यूज़र नेम बनाया वही पासवर्ड यूज़ कर लेता हूँ। अगर आप चाहो तो आप कुछ भी अलग पासवर्ड यहाँ पे दे सकते हो। आपको एक बॉक्स मिलेगा कंफर्म पासवर्ड का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जब आप नीचे आते हो, यहाँ से जब आप इस पर क्लिक करोगे तो जो ईमेल आईडी होगी, इस ईमेल आईडी के ऊपर एक मेल चला जाएगा कि यहाँ पे एक न्यू यूज़र रोल क्रिएट हो गया हुआ है। Send the new user and email about their account. इसके साथ ही अब जो एक नया आता है रोल, तो यहाँ से आप रोल डिफाइन करते हो। जैसे ये रोल है सब्सक्राइबर का, contributor का, author का, editor का एंड administrator का। तो हर एक रोल के साथ अलग एक्सेस कंट्रोल होता है वेबसाइट में। अगर आप इसे administrator बनाते हो, जैसे अभी ये admin है, तो इसके पास सारे राइट्स होंगे वेबसाइट के ऊपर वर्किंग के। तो अभी मैं जैसे इसे नॉर्मल एक सब्सक्राइबर बना रहा हूँ सपोज, तो मैं मैंने क्लिक कर दिया add New User के ऊपर। तो जैसे ही आप सब्सक्राइबर बनाते हो किसी भी यूज़र को, तो उसके पास कोई भी एक्सेस नहीं होगा एक्सेप्ट कि वो अपने प्रोफाइल को एडिट कर सकता है। अब यूज़र क्रिएट हो गया, अब मैं इसे यहाँ से लॉग आउट करता हूँ, दोबारा से लॉग इन करूँगा, फिर आपको समझ में आएगा कि इसे क्या क्या एक्सेस कंट्रोल मिला है। तो जैसे मैंने यूज़र नेम टाइप कर दिया यूज़र, पासवर्ड इसका मैंने यूज़र रखा था, अब वापस से लॉग इन करते हैं। तो जब आप लॉग इन करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे सारे मेन्यूज यहाँ से रिमूव हो गए हैं। मतलब जो मैंने एक यूज़र बनाया था, ये एक सब्सक्राइबर रोल था इसका, और इसके पास बस इसके प्रोफाइल को एडिट करने का ऑप्शन है। मतलब ये अपने प्रोफाइल में चेंजेस कर सकता है और कुछ भी नहीं कर सकता। तो अब चलते हैं दूसरे रोल की तरफ, जो आपको पता चलेगा। तो यहाँ से मैं इसे क्या कर लूँ, लॉग आउट करूँगा एंड वापस से मैं admin में जाता हूँ, admin को लॉग इन करता हूँ। admin में आ गया मैं।
और admin में लॉगिन करने के बाद जो मैंने अपना यूज़र बनाया है उस यूज़र के रोल को आप चेंज कर सकते हो। मतलब अभी आपने सब्सक्राइबर बनाया था और आप उस रोल को चेंज करके देख लो कि जब आप उसे दूसरा रोल प्रोवाइड करोगे तो उस यूज़र के पास क्या एक्सेस कंट्रोल होगा। तो अभी जैसे मैं यहाँ पे इसके रोल वाले सेक्शन में आता हूँ, अभी मैंने इसे सब्सक्राइबर बनाया था। अब सपोज करो कि मैं इसे administrator बना देता हूँ और वापस से मैं इसे अपडेट कर देता हूँ यूज़र को। तो जैसे आप इसे administrator बनाते हो तो इसके पास वो सारे राइट्स आ जाएंगे जो एक admin के पास होता है। तो वापस से मैं इसे लॉग आउट करूँ ताकि आपको ये क्लियर समझ में आ जाए कि उसे क्या एक्सेस मिला है। मैं यूज़र पे आता हूँ, वापस से मैंने इसे यूज़र दिया, पासवर्ड में लॉगिन कर लिया। तो अब जो ये यूज़र है ये क्या हो गया, एक administrator हो गया। तो जैसे ही मैंने अब इसे admin का रोल दिया है, अब आप देखोगे इसे वो सारे एक्सेस कंट्रोल मिल गए हैं जो एक admin को था। मतलब कि ये अब मीडिया अपलोड कर सकता है, पेज ऐड कर सकता है, प्लगइन ऐड कर सकता है, थीम ऐड कर सकता है, ये चाहे तो एक नया यूज़र भी क्रिएट कर सकता है। It mean जो admin है उसे पूरा एक एक्सेस कंट्रोल यहाँ से मिल चुका है। तो अब आते हैं यहाँ पे ऑल यूज़र पे वापस से। तो ये जो मेरा रोल था ये आप एडिट हो गया यहाँ पे। अब सपोज करो कि इसी को मैं यहीं से, क्योंकि मैं एक admin हूँ तो मैं अब इसमें चेंजेस कर सकता हूँ। तो वापस से आते हैं यहाँ पे, जो इसका रोल था उस रोल को अब आप चेंज कर सकते हो वापस से। आ, जो भी आपका रोल होगा आप उसे यहाँ से चेंज कर लोगे। लाइक यूज़र है, डिस्प्ले हो गया, वेबसाइट हो गया, बायोग्राफी हो गई। वन मिनट, अब मैं इसे लॉग आउट कर देता हूँ क्योंकि मैंने इसी यूज़र से लॉगिन किया था। तो वापस से मैं क्या करता हूँ, admin से लॉगिन करूँगा एंड वापस से इसके रोल को चेंज करके देखते हैं कि जब आप इसके रोल को चेंज करोगे तो आपको पता चलेगा कि वापस से जो इसका रोल चेंज होगा तो उसमें इसके एक्सेस कंट्रोल में भी चेंज आएगा। तो जो एक्सेस कंट्रोल होगा वो भी चेंज हो जाएगा इस यूज़र के रोल को। तो यूज़र का जो रोल है अभी क्या है, administrator है। तो अब वापस से इसे एडिट करेंगे और एडिट करने के बाद जो ये रोल का ऑप्शन है, अब मैं सपोज इसको क्या बना देता हूँ, author बना देता हूँ। तो जब आप इसे author बना दो या editor बना दो या contributor बना दो तो इसके अकॉर्डिंग इसके फिर एक्सेस कंट्रोल चेंज हो जाएंगे। तो लाइक मैं इसको author बनाता हूँ यहाँ से और वापस से अपडेट कर देता हूँ। तो अब जब आप इसे अपने अपडेट कर दिया तो अब जो ये पर्सन होगा, जो भी यूज़र है जिसका मैंने रोल चेंज किया है उसके एक्सेस भी चेंज हो जाएंगे। अब मैंने यूज़र दिया, वापस से मैं यूज़र को क्लिक करके लॉगिन करता हूँ। तो जैसे ही अब मैंने इसे लॉगिन किया, अब आप देखो ये मेन्यू चेंज हो गई। मतलब अब जो यूज़र है इसके पास जो एक्सेस है वो डिफरेंट है। मतलब कि इसके पास जो एक्सेस आया है, जो भी मैंने इसे author का रोल दिया है, तो author में क्या हुआ है कि ये दूसरे जो भी यूज़र है उनके पोस्ट को व्यू कर सकता है लेकिन एडिट नहीं कर सकता और डिलीट नहीं कर सकता। ये अपना एक नया पोस्ट ऐड कर सकता है, मीडिया में इमेजेस डाल सकता है, ये कमेंट को भी चेंज कर सकता है और इसके अलावा इसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, अपने प्रोफाइल में ये चेंज कर सकता है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि हर एक यूज़र के साथ एक अलग रोल डिफाइन होता है और आप अपने अकॉर्डिंग, अपने वेबसाइट के नीड के अकॉर्डिंग यहाँ पे किसी भी यूज़र को उसे एक नया रोल दे सकते हो। तो I hope कि अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि आप अपनी वेबसाइट में एक नया यूज़र कैसे क्रिएट करते हो, उसको नया एक्सेस कैसे प्रोवाइड करते हो, नया रोल कैसे प्रोवाइड करते हो। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मैं आपके लिए इस तरह के ट्यूटोरियल लाता रहूँगा। Thank you.